Hello everyone, I Lavina Kumawat welcoming you all at ScoreShala. हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था ऑर्स्टेड के एक एक्सपेरिमेंट के बारे में। तो ऑर्स्टेड ने हमें बताया था कि इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म के बीच में कोई ना कोई रिलेशन जरूर होता है, इसीलिए हमने उसको नाम दिया था इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। बिकॉज जैसे ही किसी कन-, अ, वायर के अंदर हमने इलेक्ट्रिसिटी पास करवाई थी, मतलब करंट फ्लो हुई थी, तो क्या हुआ कि जो पास में रखी मैग्नेटिक कंपास की निडल थी वो डिफ्ले-, अ, डिफ्लेक्टेड करने लगे, उसमें अंदर डिफ्लेक्शन हुआ। अब डिफ्लेक्शन हुआ तो क्यों हुआ? बिकॉज जब इलेक्ट्रिसिटी पास हुई उस वायर के अंदर तो वहां आसपास में क्या जनरेट हुआ? Magnetic Field जनरेट हुआ। और उस Magnetic Field की वजह से वो जो आपका इलेक्ट-, मैग्नेटिक कंपास था, उस कंपास की निडल जो है वो डिफ्लेक्ट कर गई, उसके अंदर डिफ्लेक्शन हुआ। और उस डिफ्लेक्शन को हमने चेंज भी किया था। अगर आपको याद हो और पता हो तो जब हमने इलेक्ट्रिक वायर के अंदर जो करंट फ्लो हो रही थी, जब उसकी डायरेक्शन को चेंज किया या हमने उसके मैग्नीट्यूड को चेंज किया तो क्या हुआ था? तो Magnetic Field जो था वो भी चेंज हुआ था। मतलब जब हमने इलेक्ट्रिक करंट को कम कर दिया, इलेक्ट्रिक करंट के फ्लो को कम किया, तो क्या हुआ उस टाइम पे जो आपका Magnetic Field था वो थोड़ा सा वीक हो गया। बट जैसे ही हमने उस वायर के अंदर करंट को ज्यादा फ्लो करवाया, करंट की, अ, के मैग्नीट्यूड को बढ़ा दिया, तो Magnetic Field का भी मैग्नीट्यूड जो है वो बढ़ गया और उसकी वजह से जो Magnetic Field है वो स्ट्रॉन्गर हो गया। एंड डायरेक्शन जैसे ही हमने करंट की चेंज की, वैसे ही Magnetic Field की डायरेक्शन भी चेंज हो गई। मतलब नॉर्थ टू साउथ अगर इस तरफ जा रहा था तो सेकेंड टाइम पे क्या हुआ, डायरेक्शन चेंज करते ही वो इस तरफ चला गया। पता होगा आपको एम्पियर का स्विमिंग रूल जो हमें बिल्कुल नहीं भूलना है। नाउ अब हमें क्या पढ़ना है, तो अब हमें पढ़ना है Magnetic Field के बारे में ही पढ़ना है, लेकिन हम जो हमारा जो कंडक्टर था, जो इलेक्ट्रिक वायर था, उसके शेप को चेंज करके फिर हम देखेंगे कि Magnetic Field का जो, अ, फील्ड लाइंस होती है, क्या उसके अंदर भी कोई चेंजेस होते हैं। मतलब अगर हमने वायर की जगह कुछ और लिया, किसी और शेप का कंडक्टर लिया, तो क्या Magnetic Field का जो शेप है वो चेंज हो जाएगा या उसकी Magnetic Field लाइंस जो है वो चेंज हो जाएगी। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले हमें क्या देखना है, Magnetic Field due to a current through a straight conductor. एक Straight Conductor से देखना है, तो Straight Conductor तो हमें पता है, जो हमने पहले देखा था कि स्ट्रेट है, Straight Conductor है मतलब क्या हो सकता है, it can be a copper wire, एक वायर हो सकता है, बिकॉज वायर भी क्या होता है, एकदम स्ट्रेट होता है, मतलब हमारे पास में क्या हो सकता है, कॉपर वायर हो सकता है। सो हमें वही लेना है, जैसा कि हमने ऑर्स्टेड के एक्सपेरिमेंट में किया था, सेम वैसे ही हमें क्या करना है, एक वायर ही लेना है एज अ कंडक्टर, एक वायर को एज अ कंडक्टर लेना है जिसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी पास होगी, और उसके बाद हमें चेक करना है कि Magnetic Field जो है क्या उसके अंदर कोई चेंजेस होते हैं या Magnetic Field लाइंस जो है वो वही सर्कुलर शेप के अंदर आ रही है। तो चलिए देखते हैं क्या होता है। So magnetic field due to a current through a straight conductor, अब इसके अंदर क्या शो होने वाला है, तो it shows that there exist a magnetic field around a straight current carrying conductor and it is in the form of concentric circular field lines with the conductor at the center. अब जब आप इसका एक्सपेरिमेंट करोगे तो क्या शो होगा उस एक्सपेरिमेंट के अंदर? तो उस एक्सपेरिमेंट के अंदर ये शो होगा कि जो एक Straight Conductor है आपका, Straight Conductor मींस एक अगर जो है कोई वायर है जिसके अंदर आप करंट फ्लो करवा रहे हो, उसके उसके आसपास में क्या होता है, Magnetic Field तो एग्जिस्ट है ही ऑब्वियसली, पहले भी था और ऑर्स्टेड के एक्सपेरिमेंट में भी हमने देखा था कि भाई जिस वायर के अंदर करंट फ्लो हो रही है उसके आसपास में क्या होगा, Magnetic Field जनरेट होगा। The same thing is here कि जैसे ही हम एक Straight Conductor लेंगे उसके आसपास में क्या हो जाएगा, एक Magnetic Field जनरेट होगा and it is in the form of concentric circular field lines with the conductor at the center. अब इस ये क्या बोल रहा है कि इसके अंदर जो Magnetic Field लाइंस बनेगी वो कैसे बनेगी, वो बनेगी कंसेंट्रिक सर्कल्स। कंसेंट्रिक का मतलब होता है जिसका सेंटर सेम हो। कंसेंट्रिक सर्कल का मतलब होता है ऐसे सर्कल्स जिनका सेंटर सिमिलर हो। अब एक सपोज ये हमारे पास सर्कल है जिसका सेंटर ये है, एक सर्कल और है उसका भी सेंटर यही है। जब बचपन में वो जो कंपास था उसको लेके बनाते थे ना कि निडल हमने एक पॉइंट पे रखी फिर उसको घुमाया तो उससे क्या बनता था, सर्कल बनता था। नाउ अब हमें क्या करना है, इसी के ऊपर निडल तो इसी पॉइंट पे रखनी है, सेंटर सिमिलर लेना, लेकिन उस कंपास को थोड़ा सा और ओपन कर देना है। जैसे ही आप थोड़ा सा और ओपन करोगे तो एक सर्कल जो हमारा बनेगा वो इस तरह का बनेगा। नाउ ये जो सर्कल्स हुई क्या है, ये कंसेंट्रिक सर्कल्स है एंड इन कंसेंट्रिक सर्कल्स का जो आपका सेंटर होने वाला है वो सेंटर क्या होगा, it will be a straight conductor. जो Straight Conductor जो वायर आप ले रहे हो वही इन कंसेंट्रिक सर्कल्स का क्या होगा, सेंटर होगा। और ये सर, जो सर्कल्स की जो सरकमफेरेंस नजर आ रही है ये क्या होने वाली है, ये होने वाली है Magnetic Field लाइंस। अब कैसे होगी, क्या होगी, तो भाई हम बिना एक्सपेरिमेंट के कभी भी कोई चीज को नहीं मानते हैं। तो हमें हमेशा क्या करना है, सबसे पहले एक्सपेरिमेंट करना है, because we are studying science. जब science पढ़ रहे हो, Physics पढ़ रहे हो, तो डेफिनेटली एक्सपेरिमेंट के बिना तो मान ही नहीं सकते हम। तो एक्सपेरिमेंट के बिना तो आप कैसे मानेंगे। तो ये सारा जो लिखा है ना, पहले हम उसको एक्सपेरिमेंट से देखते हैं क्या ये सब कुछ प्रूफ हो रहा है। जो Magnetic Field, अगर एक हम Straight Conductor ले रहे हैं तो उसके आसपास में क्या कंसेंट्रिक सर्कल्स के अकॉर्डिंग वो Magnetic Field लाइंस बन रही है, क्या उसके आसपास में Magnetic Field जनरेट हो रहा है। तो भाई जो Magnetic Field है ये तो हम श्योरली बोल सकते हैं कि जब किसी वायर के अंदर इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करवाई जाएगी तो उसके आसपास में क्या होगा, Magnetic Field जनरेट होगा। इसमें हम श्योर है। हम श्योर क्यों है इसके अंदर, because हमने ओरेस्टेड का एक्सपेरिमेंट पढ़ा है और उसको देखा भी है, हो सकता है किसी ने करके भी देखा होगा। तो ये बहुत ईजी है, जस्ट एक आपको इलेक्ट्रिक सर्किट लेना है, उस सर्किट के पास में क्या रख देना है, एक मैग्नेटिक कंपास रख देना है, सो that कि वो जब निडल में जब डिफ्लेक्शन होगा तो आपको बहुत इजीली पता चल जाएगा कि Magnetic Field जनरेट हुआ है। नाउ जब इलेक्ट्रिक सर्किट लिया आपने तो उसके अंदर क्या करना है, इलेक्ट्रिक करंट को पास करवाना है और इलेक्ट्रिक करंट पास होगी तो पास में आपको रखना है एक मैग्नेटिक कंपास जिसकी निडल ऑटोमेटिकली डिफ्लेक्ट करने लग जाएगी। तो भाई इसमें तो हम कंफर्म है कि हमारा जो आ, कोई भी एक कंडक्टर है अगर उस कंडक्टर के अंदर electric current at that time pass हो रही है, उसके अंदर से इलेक्ट्रिक करंट पास हो रही है, दैट मीन्स कि वो Magnetic Field को जनरेट करेगा और उसके आसपास में रखी कोई भी मैग्नेटिक मैग्नेटिक कंपास की जो निडल होगी वो ऑटोमेटिकली डिफ्लेक्ट करने लग जाएगी। तो ये साइन होता है उसका कि हाँ भाई Magnetic Field हुआ है। नाउ अब अगर हमारे पास हमें बोला गया है कि एक Straight Conductor आपको लेना है, एक Straight Conductor का मतलब होता है एकदम सीधा, एकदम सीधे का मतलब क्या होगा, वायर ही तो होगा, उसके अलावा क्या हो सकता है। सो Straight Conductor का मतलब हमें क्या लेना है, एक वायर लेना है। अब एक वायर के आसपास में क्या करना है, Magnetic Field को जनरेट करके चेक करना है कि Magnetic Field लाइंस जो होती है वो किस तरह से बनती है। अब हमने क्या किया, अगेन वही सेम है, एक सर्किट बनाया हमने पूरा, एक इलेक्ट्रिक सर्किट बनाया। अभी हम इसको नहीं ले रहे, हमारे पास जस्ट एक इलेक्ट्रिक सर्किट है। इलेक्ट्रिक सर्किट है मतलब रेजिस्टेंस आपने पढ़ा होगा, उसके बाद हम लगा, हमने लगा दिया क्या, एमीटर लगा दिया। एमीटर के बाद क्या लगाया, एक बैटरी लगा दी या एक सेल लगा दिया, तो हमने लगाई है बैटरी। नाउ बैटरी के बाद हमने क्या किया, एक लगाया है स्विच। भाई स्विच बहुत जरूरी है, अदरवाइज आप इलेक्ट्रिक सर्किट जो है उसको क्लोज कैसे करेंगे। जब हमें हमारी मर्जी से अगर उसको ओपन करना है, हमारी मर्जी से अगर उसको क्लोज करना है, सो हमें एक स्विच की बहुत ज्यादा जरूरत होती है। तो हमने क्या लगा दिया, स्विच लगा दिया। स्विच के बाद देखो भाई ये हमारा बन गया सर्किट। अब इस सर्किट के अंदर अगर हम इलेक्ट्रिसिटी पास करवाते हैं तो हमने क्या कहा, Magnetic Field जनरेट होगा, लेकिन क्या हम उसको देख सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं देख सकते। और हमेशा क्या हम मैग्नेटिक कंपास को लेकर जाएंगे? मैग्नेटिक कंपास लाओगे तो वो सिर्फ ये बताएगा कि हाँ Magnetic Field है, लेकिन Magnetic Field जो है वो किस तरह से बन रहा है, Magnetic Field लाइंस किस तरह से बन रही है, वो हम कैसे पता करेंगे। तो उसके लिए हमें क्या करना है, ये जो आपने वायर लिया है, जो हमने Straight Conductor लिया है, उसके, आ, उसको किसके अंदर रखना है, एक कार्डबोर्ड के अंदर रखना है। मतलब कार्डबोर्ड लेना है, कार्डबोर्ड के अंदर होल करना है और उस होल के अंदर उस वायर को डाल देना है। मतलब ये हमने लिया कार्डबोर्ड, कार्डबोर्ड के अंदर ये होल किया, होल करने के बाद में ये जो वायर यहाँ से आ रहा था इसको इसके अंदर से पास करवा दिया, वायर को उस कार्डबोर्ड के अंदर से ले लिया हमने, और जब वो अंदर से लिया तो वो यहाँ से निकल गया, यहाँ से निकला तो देखो ये इस तरह से बन गया। ये पूरा सर्किट ही है, नॉर्मल सर्किट है ये, नॉर्मल जो आपका इलेक्ट्रिक सर्किट होता है ये बस वही सर्किट है, उससे ज्यादा ये कुछ भी नहीं है। देखो अब हमने क्या किया, इसको स्विच को ऑन कर दिया, ठीक है। स्विच ऑन करते ही क्या हो गया, हमारा जो सर्किट था वो क्लोज सर्किट बन गया। अब जो क्लोज सर्किट बना है उसके अंदर क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी पास होगी, इलेक्ट्रिक करंट अभी इसके अंदर फ्लो हो रही है। अब जब इसके अंदर इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रही है, भाई इलेक्ट्रिक करंट कहाँ से कहाँ जाती है, तो इलेक्ट्रिक करंट जाती है plus to minus. Electric current हमेशा प्लस टू माइनस जा रही है, इलेक्ट्रिक करंट आ गई इसके अंदर। नाउ अब जब इसके अंदर इलेक्ट्रिक करंट आ चुकी है तो करंट के आने के बाद क्या होगा कि भाई यहाँ पे होगा Magnetic Field जनरेट।
अब जो Magnetic Field जनरेट हुआ है तो हमें क्या चेक करना है, Magnetic Field लाइंस की चेक, अ, लाइंस की शेप को चेक करना है कि भाई इसकी Magnetic Field लाइंस जो है वो किस तरह से बनने वाली है। सो, हमने एक पहले एक एक्सपेरिमेंट किया था बार मैग्नेट के साथ में, आपको याद होगा एक बार मैग्नेट ली थी हमने और उसके आसपास क्या किया था, बहुत सारे, अ, आयरन के कुछ बुरादे को हमने स्प्रिंकल किया था। आयरन के बुरादे को जब स्प्रिंकल किया तो हमें एक इस तरह का स्ट्रक्चर नजर आया। वो इस तरह का स्ट्रक्चर क्या था, तो भाई ये हमारी क्या थी, Magnetic Field लाइंस थी, ठीक है, ये सारी हमारी Magnetic Field लाइंस थी। नाउ अब जब ये हमारी Magnetic Field लाइंस हो चुकी है तो हमें क्या करना है, यहाँ पर भी सेम वर्क करना है। मतलब यहाँ हमें पता है कि भाई इलेक्ट्रिसिटी पास हो गई, that means कि इलेक्ट्रिक फील्ड, अ, जो Magnetic Field है वो जनरेट हो चुका है, Magnetic Field बन गया। अब Magnetic Field तो बन गया, इसमें हम श्योर है, और अगर फिर भी चेक करना चाहते हो तो एक मैग्नेटिक कंपास रख दो, कंपास की निडल जैसे ही डिफ्लेक्ट करेगी तो you will be sure कि हाँ यहाँ पर Magnetic Field है। बट Magnetic Field लाइंस के लिए क्या करना है, अगेन वही यहाँ से आयरन का बुरादा लेके आना है, मतलब जो हमने पहला एक्सपेरिमेंट में किया था वही से वही वाला आयरन का बुरादा उसको लेके आना है, इसको यहाँ स्प्रिंकल करना है। जब आप इसको स्प्रिंकल करोगे तो ये ऑटोमेटिकली ना ये लाइंस में बन जाएगी। Magnetic Field के अंदर क्या होता है, एक पावर होती है, एक फोर्स होता है, वो फोर्स क्या करेगा, उस आयरन के बुरादे को ये इस तरह से सर्कल्स में कन्वर्ट कर देगा। मतलब आपके पास कैसा स्ट्रक्चर बन गया कि भाई ये कार्डबोर्ड है, कार्डबोर्ड के ऊपर क्या बना, सर्कल्स बन गए बहुत सारे। तो आपको लगा कि अच्छा ये Magnetic Field जो है, ये Magnetic Field तो पूरा एक लूप बना रही है। तो भाई Magnetic Field तो लूप ही बनाती है, Magnetic Field लाइंस जो होती है वो पूरा एक लूप ही बनाती है। याद होगा आपको कि अगर ये हमारा नॉर्थ साइड है, ये हमारा है साउथ पोल, तो हमेशा देखो आउटर साइड में क्या होता है, नॉर्थ टू साउथ जाती है ये फील्ड लाइंस, और इनर साइड में भी देखो जा रही है, इनर साइड में भी कहाँ जाती है, साउथ टू नॉर्थ जाती है, लेकिन पूरा का पूरा एक लूप बनाती है, कहीं से बीच में ब्रेक नहीं होती है। तो यहाँ पर भी क्या बनाएँगी, वो लूप बनाएँगी। अब वो लूप कैसे बनाएँगी भाई, यहाँ तो हमारे पास था बार मैग्नेट, तो बार मैग्नेट में नॉर्थ से साउथ, नॉर्थ से साउथ, इसके अंदर तो हमें पता नहीं है। तो अभी हम क्या करेंगे, जस्ट यहाँ पर स्प्रिंकल करते ही हमें क्या मिला, हमें मिला Magnetic Field लाइंस मिली। लेकिन Magnetic Field लाइंस जो थी ये हमारे पास लूप में नहीं थी, मतलब ये जिस तरह से ये क्लोज लूप्स है ये उस तरह से नहीं थी, ये थोड़ी सी डिफरेंट थी। तो जब हमने उसको ऑब्जर्व किया तो हमें अच्छा ये तो सर्कल्स बना रही है, और सर्कल्स भी कौन से बना रही है, तो ये कंसेंट्रिक सर्कल्स बना रही है जिसका कि सेंटर जो है वो सेम है। कौन से सर्कल्स बनाएगी, ये बनाएगी कंसेंट्रिक सर्कल्स। अब ये जो कंसेंट्रिक सर्कल्स है इन सबका देखो, कंसेंट्रिक सर्कल्स का क्या होता है, सेंटर सिमिलर होता है, ठीक है। तो जो Magnetic Field लाइंस बनी वो कैसे बनी, कंसेंट्रिक सर्कल्स की फॉर्म में बनी। नाउ अब इन कंसेंट्रिक सर्कल्स का जो सेंटर है वो क्या होगा, तो भाई हमने जो एक्सपेरिमेंट किया उसके अकॉर्डिंग हमें ये पता है कि जो सेंटर्स है, ये जो सर्कल्स है, सॉरी ये जो सर्कल्स है, इन सर्कल्स का सेंटर सेम है, और वो सेंटर कौन सा है, तो वो सेंटर है हमारा Straight Conductor.
वो जो सेंटर है वो कौन है? वो है हमारा Straight Conductor. Straight Conductor का मतलब भाई यहाँ से हमने क्या किया, ये देखो यहाँ से इसके अंदर बीच में से वायर डाला है और इस वायर के चारों ओर ही तो ये सर्कल्स बने हैं। मतलब जहां हमने ये होल किया था वायर के लिए, वो क्या है? सेंटर है। उस क्या होल की वजह से ऐसा हुआ? बिल्कुल भी नहीं। किसकी वजह से हुआ? इस वायर के अंदर जो इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रही थी उसकी वजह से ये हुआ। That means कि इसके आसपास जितने भी ये सर्कल्स बन रहे हैं ये सारे क्या है? Magnetic Field लाइंस है। और इनका सेंटर कौन होगा? तो वन एंड ओनली जो कंडक्टर है आपका, जो Straight Conductor है, सिर्फ वही इसका सेंटर होगा, उसके अलावा कोई भी चीज इसका सेंटर नहीं हो सकती। सो ये क्या हो गया? इसका सेंटर हो गया। सेंटर के चारों ओर क्या बन गया? सर्कल्स बन गए। कौन से सर्कल्स? Concentric circles. इन सर्कल्स को हम क्या कहते हैं? Magnetic Field लाइंस कहते हैं। कैसे बना? तो भाई हमने क्या किया था, जो ओरेस्टेड का एक्सपेरिमेंट था उसको हम थोड़ा सा और कलाकारी कर रहे थे उसके अंदर, और हमने क्या किया, जस्ट हमने ये सोचा कि भाई उसने तो जो एक्सपेरिमेंट किया था वो एक स्ट्रेट वायर के साथ किया था, तो मुझे जो एक्सपेरिमेंट करना है वो मुझे कैसे करना है, सारे वायर्स की शेप को चेंज करके करना है। तो भाई फर्स्ट वाला तो मैंने यही लिया, जो पहला पहला था वो हमने सिंपल सा लिया कि भाई Straight Conductor है, ले लिया उसको, इलेक्ट्रिक करंट पास करवा दी। इलेक्ट्रिक करंट पास होने के बाद जो Magnetic Field जनरेट हुआ उसकी वजह से मुझे देखना था Magnetic Field लाइंस। तो मैंने क्या किया, आयरन के बुरादे को स्प्रिंकल किया और स्प्रिंकल करते ही क्या हो गया, यहाँ पे छिड़कने से क्या हो गया, ऑटोमेटिकली वो लाइंस बन गई। और वो लाइंस किस फॉर्म में थी, वो कंसेंट्रिक सर्कल्स की फॉर्म में थी। That means कि सेंटर कौन था उसका, the conductor. जो इसका वायर था, Straight Conductor था, वो उसका सेंटर हो गया। उसके आसपास में ऑटोमेटिकली आपकी जो Magnetic Field लाइंस थी वो बन गई। अब जब वो बन गई है तो हमें क्या पता करना है कि भाई इसकी डायरेक्शन कौन सी है। जब तक आप इसकी डायरेक्शन नहीं पता करेंगे तो आपको ये नहीं पता चलेगा कि भाई नॉर्थ पोल कौन सा है और साउथ पोल कौन सा है। तो मुझे तो ये भी पता करना है कि भाई इसकी डायरेक्शन कौन सी है, because जैसे ही आप करंट की डायरेक्शन को चेंज करते हो Magnetic Field लाइंस की डायरेक्शन भी चेंज हो जाती है। सी, करंट की डायरेक्शन को चेंज किया तो Magnetic Field लाइंस की क्या हुआ, डायरेक्शन भी चेंज हो गई। और एक और चीज की जब करंट के मैग्नीट्यूड को हमने चेंज किया, करंट को कम या ज्यादा किया, तो Magnetic Field जो था वो भी स्ट्रॉन्गर और वीकर होने लग गया, मतलब कि उसका मैग्नीट्यूड भी चेंज हुआ। That means कि जो Magnetic Field है वो क्या है, वो एक वेक्टर क्वांटिटी है। और ऑलरेडी हमने पढ़ रखा है कि magnetic field is a vector quantity. Vector quantity का मतलब क्या होता है, कौन है वेक्टर क्वांटिटी, भाई Magnetic Field है। क्या होता है वेक्टर क्वांटिटी का मतलब? तो वेक्टर क्वांटिटी का मतलब ये होता है कि जिसके अंदर Magnetic Field जो वेक्टर क्वांटिटी है, तो वेक्टर क्वांटिटी का मतलब क्या हुआ कि ऐसी क्वांटिटी जिसका कुछ ना कुछ मैग्नीट्यूड हो और जिसका कोई ना कोई डायरेक्शन हो। मतलब Magnetic Field का भी क्या है, एक डायरेक्शन है और उसका कुछ ना कुछ मैग्नीट्यूड जरूर है। अब वो मैग्नीट्यूड क्या है और उसकी डायरेक्शन क्या होगी तो वो हम अभी पता करते हैं। हमारे पास रूल्स है, हमारे पास बहुत सारे फॉर्मूलाज होते हैं और वैसे भी हम बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है तो हम हमेशा कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट्स करते रहते हैं। तो भाई ये जब एक्सपेरिमेंट किया तो हम यहाँ छोड़ेंगे थोड़ी ना इसको, हम ये भी जानेंगे कि इसका मैग्नीट्यूड क्या है, जो यह Magnetic Field जनरेट हुआ है इसका मैग्नीट्यूड क्या है और इन फील्ड लाइन्स की डायरेक्शन कौन सी है। अगर आपको डायरेक्शन पता चल जाएगी तो आपको ये पता चल जाएगा कि भाई नॉर्थ पोल कौन सा है और साउथ पोल कौन सा है। तो भाई ये कैसे पता चलेगा कि मैडम आप तो बोल रहे हो कि डायरेक्शन पता करनी है और मैग्नीट्यूड पता करना है, तो हमें कैसे पता चलेगा कि नॉर्थ पोल कौन सा है और साउथ पोल कौन सा है? तो भाई हमें एक एक्सपेरिमेंट हमने पहले कर रखा है। कौन सा एक्सपेरिमेंट किया था आप लोगों ने? तो हमने किया था बार मैग्नेट पे, बार मैग्नेट पर भी सेम एक्सपेरिमेंट किया था कि आयरन के बुरादे को जब स्प्रिंकल किया था तो जो स्ट्रक्चर हमें मिला था तो हमें ये समझ में आया उसमें कि जब भी ये लाइंस बनती है तो ये एक दूसरे को इंटरसेक्ट कभी नहीं करती एंड इनकी डायरेक्शन क्या होती है, north to south. Outer side में जो इनकी डायरेक्शन होती है वो क्या होती है, नॉर्थ टू साउथ। नॉर्थ से ये सारी आके फैल जाती है, वापस से घूम के वापस सारी की सारी कहाँ असेंबल होती है, साउथ पोल पे असेंबल होती है। दैट मीन्स कि जहां पर साउथ पोल होगा वहीं पे सारी की सारी Magnetic Field लाइंस जो है वो असेंबल होने वाली है। इसका मतलब जहां आपकी सारी Magnetic Field लाइंस असेंबल होने वाली है उसको हम क्या कहेंगे, साउथ पोल कहेंगे। और जहां से हमारी Magnetic Field लाइंस जो है वो बन रही है, निकल रही है वहां से, इसका मतलब है वो कौन सा पोल है, वो पोल है north pole. So I hope कि आपको ये चीज समझ में आ गई कि डायरेक्शन से हम कैसे पता कर लेंगे भाई जहां पे सारी जो फील्ड लाइंस असेंबल होगी मतलब वो हमेशा कौन सा पोल होगा, साउथ पोल। तो भाई अपोजिट वाला कौन सा होगा, नॉर्थ पोल ना, उसमें ये देखने की जरूरत नहीं है हमें। चलिए अब हमें आगे क्या देखना है भाई, ये तो हमें समझ में आ गया कि Magnetic Field लाइंस किस तरह से बनी। Magnetic Field जो होता है वो एक वेक्टर क्वांटिटी होता है। हमें अब क्या चेक करना है, उसका मैग्नीट्यूड और उसकी डायरेक्शन। भाई डायरेक्शन हमें पता है कुछ ना कुछ है, लेकिन कौन सी डायरेक्शन है हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा पोल नॉर्थ पोल है और कौन सा पोल साउथ पोल है। सो, देखो उसके लिए हमारे पास में क्या है, एक मैक्सवेल का राइट हैंड रूल है। राइट हैंड रूल है मतलब राइट हैंड कौन सा होता है आपका, भाई ये वाला राइट हैंड है ना जिससे मैं लिख रही हूँ, मेरा राइट हैंड है वो, तो राइट हैंड का रूल है एक, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। और जब एग्जाम के अंदर बैठे बैठे जब ये करोगे ना कि राइट हैंड से कुछ देख रहे हो कि लाइंस किस तरफ जा रही है, करंट किस तरफ है, तो स्कूल में भी टीचर्स आपको बोलेंगे अरे वाह इस बच्चे को तो आता है, अरे इस बच्चे को आता ही, ऑब्वियसली आता है इस बच्चे को, तो, तो अभी सीख लेना ना, तो बाद में ऑब्वियसली आएगा। उसके बाद जब भी कोई पूछेगा कि हाँ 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 ये तो हमने पढ़ा था, कहाँ पढ़ा था, तो ScoreShala में पढ़ा था। चलिए हमें क्या करना है, मैक्सवेल का right hand, right hand rule है, सिंपल रूल है, कोई ज्यादा कंफ्यूजन नहीं है। दो रूल से आपको पता होगा, एक तो आपने एक और देखा ही होगा आपने, तो एक होता है राइट हैंड रूल, एक होता है आपका लेफ्ट हैंड रूल। कंफ्यूज कभी नहीं होना है, बहुत इजी चीज है, बहुत ज्यादा इजी चीज है। चलिए सो हमें क्या चेक करना है, सबसे पहले मैक्सवेल का right hand thumb rule. Right hand thumb rule है, क्या होता है राइट हैंड थंब रूल? तो भाई सिंपल सी चीज है, ये हमारा राइट हैंड है, ठीक है भाई, ये हमें समझ में आ गया। समझ में क्या आ गया तो हमें पता ही है, बचपन से हमें पता है ये तो कि ये हमारा राइट हैंड है। अब राइट हैंड को क्या करना है भाई, हमें थम्स अप करना है, ठीक है। ऑल द बेस्ट बोलते हो ना कि ओके ऑल द बेस्ट, तो मैं आपको बोल रही हूँ all the best for your exams. अब उससे पहले पढ़ लो, जब नहीं पढ़ोगे तो एग्जाम में कुछ नहीं, ऑल द बेस्ट भी कुछ नहीं कर पाएगा। चलिए सो हमारा जब ऑल द बेस्ट हम बोलते हैं तो हमारे पास क्या होता है, इस तरह से हम करते हैं, ठीक है। ये हमारा क्या है, थम्स अप है। अब थम्स अप दे के मुंह में पानी बिल्कुल नहीं लाना है, कोका कोला नहीं पीनी अभी। चलो अब क्या करेंगे, इसको हमें क्या मानना है, तो भाई ये जो हमारा थंब है, थंब हमेशा किसको शो करेगा, ये शो करेगा हमारी करंट को। अब देखो करंट को अगर ये शो कर रहा है तो हम और किसकी बात कर रहे हैं, Magnetic Field की। उसके अलावा हम किसी की बात नहीं कर रहे। हमने अभी तक में सिर्फ यही पढ़ा है, current magnetic field, current magnetic field. क्यों? बिकॉज इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म के अंदर एक रिलेशनशिप होता है और ये हमें ऑर्स्टेड ने बता दिया था और ये हमको याद भी है। सो, जब हम बात कर रहे हैं इसकी थंब की, तो थंब मेन है इसके अंदर, भी थंब मेन है, तो इसमें क्या होगा, करंट, इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिक करंट होगी, तो ये हमारी इलेक्ट्रिक करंट की डायरेक्शन हो गई। नाउ इलेक्ट्रिक करंट की डायरेक्शन अगर ऊपर की तरफ है तो Magnetic Field की डायरेक्शन क्या होगी, तो भाई आपको बहुत अच्छे से पता है। जब हमने एक Straight Conductor लिया था, भाई अगर सपोज मैं इसको मान के चलती हूँ कि मेरा Straight Conductor है, तो ये जो Straight Conductor है इसके पास में हमेशा जब Magnetic Field लाइंस बनी थी तो वो कैसे बनी थी, कंसेंट्रिक सर्कल्स की फॉर्म में बनी थी, भूलना बिल्कुल नहीं है, कंसेंट्रिक सर्कल्स की फॉर्म में बनी थी। अब जब वो कंसेंट्रिक सर्कल्स की फॉर्म में बनी तो भाई यहाँ देख लो एक बार, ये देखो ये हमारा क्या है, थंब है, ठीक है, ये हमारे करंट को शो कर रहा है। तो करंट अगर ऊपर की तरफ जा रही है तो भाई यहाँ आसपास में कंसेंट्रिक सर्कल्स की फॉर्म में बनना चाहिए, जो आपका Magnetic Field है वो सर्कल्स की फॉर्म में आना चाहिए। सो ये आपका हो गया करंट। अब देखो सर्कल्स की फॉर्म में कौन चीज, कौन सी चीज आ रही है, आपके फिंगर्स, फिंगर्स को घुमाते हैं ना हम, फिंगर्स को हम घुमाते हैं, तो भाई जिस तरफ हमारी फिंगर्स घूमेगी वो क्या होगा, Magnetic Field की डायरेक्शन होगी, ठीक है। ये हमारा क्या हुआ, इलेक्ट्रिक करंट हुआ। जैसे ही हमने इसको घुमाया, देखो इसको हमने क्या कर घुमा, पीछे की तरफ घुमा सकते हो क्या, नहीं घुमा सकते। तो जैसे ही हमने इसको इस तरफ घुमाया तो घुमाते ही हमें क्या पता चल गया कि ये कौन सी डायरेक्शन है, ये डायरेक्शन है हमारे किसकी, Magnetic Field की डायरेक्शन है। और ये Magnetic Field की डायरेक्शन जो है ये क्या बताएगी, ये हमें पोल्स भी बताएगी। अभी कैसे बताएगी, अब देखो सपोज हमारे पास में क्या है, हमारे पास में है एक, रुको एक मिनट मैं आपको बताती हूँ, चलो ये ले लेते हैं। ये देखो ये क्या है हमारे पास में कि भाई ये हमारा है थंब रूल, ठीक है, ये हमारा है थंब। तो यहाँ पर मैंने बोला ये हमारा है थंब, इसको आप मान लेना कि ये क्या है हमारा थंब है। थंब ऊपर की साइड में हमारा, और थंब तो ऊपर ही साइड में होता ही है ऑब्वियसली। तो ऊपर की तरफ क्या हो रहा है, ये करंट की जो डायरेक्शन है वो ये वाली है, अपवर्ड डायरेक्शन किसकी है, करंट की डायरेक्शन है। नाउ अब हमें क्या चेक करना है, Magnetic Field की डायरेक्शन चेक करनी है। सो, जब करंट की डायरेक्शन ये है तो Magnetic Field की डायरेक्शन क्या होगी, ये वाली होगी, इस, इस तरह से होगी। तो देखो क्या हुआ, यहाँ पर अगर मैं बोल रही हूँ ये वाली किसकी डायरेक्शन है, मैग्नेटिक, सॉरी ये किसकी डायरेक्शन है, करंट की डायरेक्शन है। तो जब ये करंट की डायरेक्शन है तो देखो यहाँ से आया इस तरफ हो जाएगा, यहाँ से आया इस तरफ जाएगा, इस तरफ जाएगा। तो ये जब इस तरफ जाएगा तो मतलब ये डायरेक्शन कौन सी हो गई, ये डायरेक्शन हो गई हमारी, भाई यहाँ से आया इस पीछे की तरफ गया, तो ये डायरेक्शन कौन सी हो गई, ये डायरेक्शन हो गई हमारी कौन सी, एंटी क्लॉकवाइज या क्लॉकवाइज। सोचो सोचो, बताओ बताओ जल्दी बताओ मुझे। ये हो गई हमारी एंटी क्लॉकवाइज।
ये डायरेक्शन कौन सी हुई? ये हुई हमारी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन हुई, ये क्लॉकवाइज नहीं हुई, ठीक है। ये कंफ्यूज मत हो, भूल जाते हैं कभी कभी, हम भी ऊपर नीचे कर देते हैं चीजें। तो ये डायरेक्शन हमारी कौन सी हुई? एंटी क्लॉकवाइज हुई। क्यों हुई भाई? ये डायरेक्शन कौन सी? ये ऐसी डायरेक्शन है। जब ये इस तरह से है डायरेक्शन तो क्या करना है, ये इस तरह से डायरेक्शन है तो इसको थोड़ा सा ऊपर की तरफ ले लो भाई। ये इस तरह अभी हम बोल रहे हैं कि भाई हमारी जो डायरेक्शन है वो किस तरफ है, इस तरफ है। मैं इसको थोड़ा सा घुमाऊंगी तो मुझे लगेगा अच्छा इस तरफ ऐसे डायरेक्शन है, मतलब ये क्या है, ये एंटी क्लॉकवाइज है या क्लॉकवाइज है? तो भाई ये देख लो ऐसे कैसे, ऐसे हमारा क्लॉक घूमता है क्या? बिल्कुल नहीं, ये उल्टा घूमता है, मतलब कि ये क्या है, ये एंटी क्लॉकवाइज है, ये एंटी क्लॉकवाइज है। इसको देखिए कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। ये है हमारा एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, ये है हमारा एंटी क्लॉकवाइज है, कोई बात नहीं बेटा, हो जाता है। सो ये हमारा है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। नाउ ये तो हो गया एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। अब क्या करना है हमें, अब मैं इसको इरेज कर देती हूँ आपके लिए ताकि आप बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होंगे। ये डायरेक्शन कौन सी है? ये है हमारी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। ये कौन सी डायरेक्शन होगी? ये होगी हमारी क्लॉकवाइज डायरेक्शन। अब क्लॉकवाइज कैसे होगी तो फिर देख लीजिए, एक बार इसको अच्छे से देख लीजिए, बिल्कुल बेटा कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, बहुत ईजी चीज है, सिंपल सी चीज है। भाई हमारा करंट कहाँ जा रहा है? ऊपर की तरफ जा रहा है। करंट ऊपर की तरफ जा रहा है तो क्या होगा, ये जो हमारे फिंगर्स है ये जिस तरह फोल्ड हो रही है उस तरफ क्या होगी, Magnetic Field की डायरेक्शन होगी। नाउ जब ये ऊपर की तरफ जा रही है तो देखो Magnetic Field किस तरफ है, इस तरफ है। Magnetic Field जैसे ऐसे आया, इसका मतलब ये डायरेक्शन कौन सी है, इस तरफ की है। ये डायरेक्शन अगर ऐसे की तरफ जा रही है तो उसको देख लो भाई ऐसे जा रहा है, इसका मतलब ये कौन सी डायरेक्शन हो गई, ये हमारी हुई एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, मतलब ये इस तरह से घूमेगा। अगर ये हमारा कंडक्टर है तो ये हमारी हो गई करंट, यहाँ पे डायरेक्शन इस तरफ आई, Magnetic Field की डायरेक्शन ऐसे है, इसका मतलब जो Magnetic Field की डायरेक्शन है वो इस तरह से है। जैसे ही हमने, अब हम क्या कर रहे हैं, जैसे ही हमने क्या किया, हमने इसकी डायरेक्शन को चेंज कर दिया। किसकी डायरेक्शन को भाई? अरे करंट की डायरेक्शन को, हमें Magnetic Field का तो पता ही नहीं है। करंट की डायरेक्शन को चेंज करना है तो करंट की डायरेक्शन को चेंज करते टाइम पे आपके हाथ को क्या कर देना है, उल्टा। क्यों कर देना है उल्टा? Because जब ऊपर की तरफ जा रहा था हमारा करंट तो हमने क्या कहा कि जो हमारी Magnetic Field की डायरेक्शन है वो एंटी क्लॉकवाइज है, लेकिन जैसे ही हम करंट की डायरेक्शन को चेंज करेंगे तो भाई अपवर्ड से क्या हो जाएगा, डाउनवर्ड। अपवर्ड का अपोजिट तो पता होगा, वो क्या हो जाएगा, डाउनवर्ड। अपवर्ड जा रहा था, हमने क्या किया, डायरेक्शन को चेंज कर दिया, ये डायरेक्शन हमारी चेंज हो गई। जैसे ही हमारी करंट की डायरेक्शन चेंज हुई, हमारी Magnetic Field लाइंस देखो अभी किस तरफ जाएगी, इस तरफ के पीछे की तरफ आएगी क्या? और ये ट्राई भी मत करना, फिंगर्स टूट जाएंगी। चलो हमारी करंट की डायरेक्शन देखो कहाँ है, नीचे की तरफ, नीचे की तरफ आई। यहाँ से देखो Magnetic Field की डायरेक्शन उस तरफ है, मतलब ये कैसे घूमेगी, ऐसे घूमेगी, ऐसे घूमेगी, तो मतलब कौन सी डायरेक्शन हो गई, क्लॉकवाइज डायरेक्शन हो गई। कौन सी डायरेक्शन हुई, क्लॉकवाइज डायरेक्शन हुई। भाई इस तरह से घूम रही है तो ऊपर की तरफ देख लो, अगर ऐसे घूमेगा तो क्या होगा, क्लॉकवाइज डायरेक्शन होगी। That means कि ये रूल आपको क्या बताएगा, ये रूल आपको बताएगा कि करंट के फ्लो के अकॉर्डिंग Magnetic Field की डायरेक्शन क्या है।
अगर करंट ऊपर की तरफ है तो Magnetic Field जो है किस तरह से घूम रहा है, और अगर आपका, अ, जो करंट है वो नीचे की तरफ फ्लो हो रहा है तो फिर आपका जो Magnetic Field है वो किस तरह से घूम रहा है, मतलब कि फील्ड लाइंस जो है वो किस तरह से बनने वाली है। चलिए, सो अब हमें क्या देखना है, यहाँ देखो एक बार, यहाँ पे क्या हो रहा है, करंट की डायरेक्शन किस तरफ है, तो करंट की डायरेक्शन जो है वो देखो नीचे की तरफ है। करंट की डायरेक्शन यहाँ पर किस तरफ है, नीचे की तरफ है। जब करंट की डायरेक्शन नीचे की तरफ है तो क्या ये वाला हाथ लेना है? अरे नहीं, हमें कौन सा हैंड लेना है, राइट हैंड लेना है। राइट हैंड लेते ही क्या हो जाएगा, करंट की डायरेक्शन नीचे है, नीचे देखो इस तरह से करना है। ये थंब क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये थंब रिप्रेजेंट कर रहा है द डायरेक्शन ऑफ करंट, मतलब करंट की डायरेक्शन हो गई नीचे। उसके बाद क्या शो करेगा, Magnetic Field की लाइंस, मतलब हमारा जो फिंगर्स है वो इस तरह से फोल्ड हो रहा है। दैट मीन्स कि हमारी जो Magnetic Field लाइंस है वो किस तरफ जाएगी, वो जाएगी इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में जाएगी। इसका मतलब क्या हो गया, क्लॉकवाइज घूमेगी। देखो यहाँ पर देखो ये एरो बना हुआ है, इसका मतलब ये इस तरह से घूम रही है हमारी Magnetic Field लाइंस। तो Magnetic Field लाइंस जो है वो कौन सी डायरेक्शन में जा रही है, वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जा रही है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमने वाली है। सो आई होप कि आपको ये थंब रूल क्लियर है कि राइट हैंड थंब रूल क्या होता है और ये क्या बताता है। तो भाई ऑर्स्टेड के एक्सपेरिमेंट को जब हमने आगे बढ़ाया और हमने देखा कि भाई जो अगर स्ट्रेट कोई कंडक्टर है तो उसका Magnetic Field लाइंस कैसे बनेगी, कंसेंट्रिक सर्कल्स की फॉर्म में बनेगी। तो अब हमें क्या देखना था, डायरेक्शन देखनी थी। तो हमने कौन सा रूल यूज किया, right hand thumb rule. Left hand नहीं, ऑलवेज हमेशा राइट हैंड, जितनी बार भी देखना हमेशा कौन सा हैंड देखना है, राइट हैंड देखना। सो अब देखो क्या लिखा है, मैक्सवेल ने जब ये राइट हैंड थंब रूल दिया तो उन्होंने क्या बोला था, इसकी इसके लिए है ये रूल, तो to find the direction of magnetic field. जब हमें डायरेक्शन चाहिए किसकी, Magnetic Field की, due to a straight current carrying conductor we use the right hand thumb rule which is as follows. हम किसका यूज करते हैं, हम राइट हैंड थंब रूल का यूज करते हैं। कब करते हैं, जब हमें Magnetic Field को, अ, चेक कर, Magnetic Field की डायरेक्शन को चेक करना है, हमें पता करना है कि Magnetic Field की जो डायरेक्शन है वो क्या होगी। और कब पता करना है, जब हमारे पास जो कंडक्टर है वो कैसा है, वो Straight Conductor है, स्ट्रेट करंट Carrying Conductor है। That means it is a wire, obviously it's a wire. चलिए क्या बोल रहा है ये रूल, इमेजिन, सबसे पहले तो हम इमेजिन करो, ठीक है, इमेजिन करना है the straight conductor in your right hand. Straight conductor कहाँ है, राइट हैंड पे। Straight Conductor कौन सा है भाई, हमारा राइट हैंड का थंब है, राइट हैंड का जो थंब है ना वो हमारा क्या है, Straight Conductor है। Such that the thumb points in the direction of current, thumb क्या पॉइंट करता है, डायरेक्शन ऑफ करंट। तो राइट हैंड लिया हमने, लेफ्ट हैंड नहीं लेना है, राइट हैंड लेना है। थंब रूल क्या हो गया, तो थंब क्या शो करेगा, करंट को शो करेगा। The direction of curling the fingers, curling the fingers मतलब ये हुआ, इसको ये हमारी फिंगर्स कर्ल हो रही है, हमारी फिंगर्स कभी भी बैक साइड में कर्ल नहीं होती है, सिर्फ एक सिंगल साइड में कर्ल होती है, जो ये डायरेक्शन हो गई। So curling the fingers of the right hand gives the direction of magnetic field lines. तो जैसे ही आप इसकी फिंगर्स को अपन कर्ल करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, Magnetic Field लाइंस मिलेगी। बहुत सिंपल चीज है, बहुत छोटी सी चीज है, ज्यादा बड़ा भी नहीं है ये तो। चलिए, और जैसे ही आप डायरेक्शन को चेंज कर दोगे तो आपकी कर्लिंग वाला ये डायरेक्शन भी चेंज हो जाएगा, मतलब कि Magnetic Field लाइंस की डायरेक्शन भी चेंज हो जाएगी। एक टाइम होगा क्लॉकवाइज, दूसरे टाइम होगा एंटी क्लॉकवाइज। क्लॉकवाइज कब होगा? जब डायरेक्शन जो है वो नीचे की तरफ है। करंट की डायरेक्शन अगर डाउनवर्ड्स में है तो Magnetic Field की डायरेक्शन क्या हो जाएगी, क्लॉकवाइज। लेकिन अगर करंट की डायरेक्शन अपवर्ड में है तो अपवर्ड में होते ही क्या हो गया, अपवर्ड में है इसका मतलब क्या होगा, करंट की डायरेक्शन आपकी एंटी क्लॉकवाइज हो जाएगी। और इसको भूलना बिल्कुल भी नहीं है। बस ये याद रखना, थम्स अप कैसे करते हो भाई, उल्टे हाथ से तो कभी नहीं करते हम थम्स अप। तो बस एग्जाम में जब ऑल द बेस्ट बोलो तो याद कर लेना कि ये हमारा राइट हैंड थंब रूल था। कौन, किसने दिया था, मैक्सवेल ने दिया था। तो मैक्सवेल का राइट हैंड थंब रूल कब यूज करते हैं, तो भाई हमारे पास अगर कोई Magnetic Field की डायरेक्शन पता करनी है, जब हमारे पास जो कंडक्टर है वो Straight Conductor है, ठीक है, स्ट्रेट Current Carrying Conductor है, तो हम लगाएंगे कौन सा, राइट हैंड थंब रूल। चलिए नाउ मैग्नीट्यूड, डायरेक्शन तो हमें पता चल गई, ठीक है, कि भाई एक एक्सपेरिमेंट हमने किया जिसके अंदर Magnetic Field लाइंस के बारे में हमें पता चल गया। सो, अब हमें क्या पता करना है, अब हमें चेक करना है कि मैग्नीट्यूड क्या होता है। अरे किसका, तो भाई किसका क्या पूछ रहे हो, मैग्नीट्यूड तो हमें Magnetic Field का ही तो चेक करना है। हम किसकी बात, बात कर रहे हैं, Magnetic Field की बात कर रहे हैं। और हमने अभी तक क्या चेक कर लिया, हमने डायरेक्शन को पता कर लिया कि भाई डायरेक्शन को हमें कैसे चेक करना है। तो राइट हैंड थम्स अप करते टाइम पे याद रख लेना उसको कि मैं ये कौन सा रूल है, मैक्सवेल का रूल है, राइट हैंड थंब रूल है, ठीक है। उसके बाद अब हम आते हैं किसमें, मैग्नीट्यूड पे। तो Magnetic Field जो है, जब वो एक वेक्टर क्वांटिटी है तो उसके अंदर एक मैग्नीट्यूड तो होगा ही होगा, उसको कुछ ना कुछ मैग्नीट्यूड तो होगा ही होगा। कभी Magnetic Field जो होता है वो एकदम स्ट्रॉन्गर हो जाता है, कभी एकदम वीकर हो जाता है। तो अगर ये वेरी कर रहा है इसका मतलब है इसका मैग्नीट्यूड तो है, कभी ये कम होगा कभी ज्यादा होगा। कब कम होता है, जब करंट जो इसके अंदर फ्लो हो रही है उसको अगर हम बढ़ा देते हैं, अगर उसके मैग्नीट्यूड को बढ़ा देते हैं तो Magnetic Field का मैग्नीट्यूड भी बढ़ जाता है। लेकिन अगर हम करंट के मैग्नीट्यूड को कम कर देते हैं तो Magnetic Field का जो मैग्नीट्यूड है वो भी कम हो जाता है। दैट मीन्स कि इसका जो मैग्नीट्यूड है वो वेरी कर सकता है। इसका मतलब ये कौन सी क्वांटिटी है भाई, ये वेक्टर क्वांटिटी है और डायरेक्शन भी है, तो डेफिनेटली वेक्टर क्वांटिटी हो गई। अगर डायरेक्शन नहीं होती तो कौन सी क्वांटिटी होती, स्केलर क्वांटिटी होती। But magnetic field is a vector quantity, so direction भी है हमारे पास, मैग्नीट्यूड भी है। सो मैग्नीट्यूड का कैसे हम पता कर सकते हैं, तो भाई जो मैग-, आपका Magnetic Field होता है उसको हम डिनोट करते हैं कैपिटल बी से। जो मैग्नेट, अ, Magnetic Field होता है, Magnetic Field को हम डिनोट करते हैं कैपिटल बी से। इसको क्या हम बोलते हैं, मैग्नेटिक इंडक्शन। हम Magnetic Field के साथ साथ में इस बी को क्या बोल सकते हैं, मैग्नेटिक इंडक्शन। देखो लिखा भी है, it is denoted by B. जो Magnetic Field है वो किससे डिनोट होगा, कैपिटल बी से डिनोट होगा, स्मॉल बी नहीं, ऑलवेज कैपिटल बी।
And it is also called magnetic conduction, uh, induction, sorry conduction नहीं है, इंडक्शन है। इसको हम और क्या बोल सकते हैं, मैग्नेटिक इंडक्शन बोल सकते हैं। मतलब जहां पे नाम आ जाए Magnetic Field या अगर आ जाए मैग्नेटिक इंडक्शन, दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है, दोनों ही क्या है, बिल्कुल ही सिमिलर है। बस कैपिटल बी देख लेना याद से कि कैपिटल बी आया मैग्नेटिक इंडक्शन है, और यही क्या है, Magnetic Field भी है। अभी मैं ये भी आपको बताऊंगी कि इसको हम डिनोट कैसे करते हैं, मतलब इसकी यूनिट क्या है। डिनोट तो हम कैपिटल बी से करते हैं, इसकी यूनिट क्या है। Now it is directly proportional to the current I passing through the wire. अब देखो ये आपकी करंट है। सपोज हमने अभी क्या कहा था कि भाई जो वायर है उसके अंदर जैसे ही आप करंट के फ्लो को बढ़ा देते हो, मतलब करंट का अगर मैग्नीट्यूड का बढ़ा देते हो तो जो आपका Magnetic Field है उसका भी मैग्नीट्यूड क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। और जैसे ही हमने करंट के फ्लो को डिक्रीज कर दिया तो हमेशा आपके जो Magnetic Field का जो मैग्नीट्यूड है वो भी क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। मतलब देखो करंट को हम किससे डिनोट करते हैं, तो करंट को हम डिनोट करते हैं आई से, ठीक है। इलेक्ट्रिक करंट को हम डिनोट करते हैं आई से। Magnetic Field को हम किससे डिनोट करते हैं, तो हम उसको डिनोट करते हैं बी से। That means कि जैसे ही आपने इलेक्ट्रिक करंट को बढ़ाया, उसको इंक्रीज किया, इलेक्ट्रिक करंट को इंक्रीज किया, तो Magnetic Field भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज होगा ऑलवेज, कभी भी डिक्रीज नहीं होगा, दोनों एकदम सेम चलेंगे। भाई मैं अपने करंट को कम कर दिया, बैटरी हो सकता है आपकी डिस्चार्ज हो रही थी तो एकदम से आपकी क्या हो, करंट कम हो गई, तो Magnetic Field भी कम हो जाएगा और वो मैग्नेटिज्म जो था ना आसपास में वो भी धीरे धीरे क्या हो जाएगा, खत्म होने लगेगा। लेकिन जैसे ही आप वापस से करंट को बढ़ा देंगे, मतलब हो सकता है आप बैटरी चेंज कर दोगे आप, और बैटरी चेंज करते ही फिर से करंट फ्लो होने लगेगी, मतलब कि Magnetic Field भी फिर से जनरेट होने लगेगा और ज्यादा हो जाएगा। सो, अगर हमने इलेक्ट्रिक करंट को कम कर दिया है, उसके मैग्नीट्यूड को अगर कम कर दिया है, तो जो आपका Magnetic Field है उसका भी मैग्नीट्यूड क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अब इसका क्या मतलब हुआ भाई, हम इतना सारा लिखेंगे क्या एग्जाम में? बिल्कुल भी नहीं लिखेंगे, because we are very smart children ना। तो हमें क्या करना है, इतना कुछ नहीं लिखना है, जस्ट मैथमेटिकल एक टर्म याद करनी है, दैट्स इट, और आपका काम हो जाएगा। हमारे पास दो टर्म्स होती है, एक होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, एक होता है इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल। डायरेक्ट प्रोपोर्शनल का मतलब होता है अगर आप एक क्वांटिटी को इंक्रीज करते हो तो सेकंड क्वांटिटी भी क्या होगी, इंक्रीज होगी। और जैसे ही आप एक क्वांटिटी को डिक्रीज कर देते हो वैसे ही सेकंड क्वांटिटी ऑटोमेटिकली डिक्रीज हो जाती है। मतलब एक को डिक्रीज किया दूसरे वाला भी डिक्रीज हो जाएगा, एक को बढ़ाया दूसरा वाला भी बढ़ जाएगा। तो क्या हुआ, ये कौन सा प्रोपोर्शनल है, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। मैथ्स के अंदर सबने पढ़ा है ये, तो ऐसे बिल्कुल नहीं बोलना है कि हमने नहीं पढ़ा इसको, बहुत अच्छे से पढ़ा है आपने, एट स्टैंडर्ड में पढ़ लिया था। सो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी ये क्वांटिटीज, लेकिन अगर दो क्वांटिटीज ऐसी है जिसमें एक को अगर हमने बढ़ाया तो दूसरा वाला ऑटोमेटिकली डिक्रीज हो जाएगा, और अगर हमने एक को डिक्रीज कर दिया तो दूसरा वाला जो है वो ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगा। तो ये जो दोनों क्वांटिटीज होगी क्या होगी, ये इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल होंगी। तो ये दो वर्ड आपको समझ में आया कि डायरेक्ट प्रोपोर्शनल है मतलब एक को बढ़ाओ दूसरा बढ़ेगा, एक को घटाओ दूसरा भी घट जाएगा। लेकिन इनडायरेक्ट प्रोपोर्शनल का मतलब क्या होगा, भाई इनडायरेक्ट है मतलब उल्टा चलेगा। उल्टे का मतलब क्या होगा, एक को इंक्रीज किया दूसरा वाला डिक्रीज हो जाएगा। और वैसे ही अगर दूसरे वाले को हमने डिक्रीज कर दिया पहले वाले को, सपोज पहला वाला था डिक्रीज कर दिया तो ये वाला ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा। ठीक है, चलिए नाउ जब हमने बोला कि जो इलेक्ट्रिक करंट है वो बी के सिमिलर चलती है, ऑपोजिट नहीं चल रही है, वो क्या हो रहा है, अगर बी जो है Magnetic Field जो है वो बढ़ेगा तो करंट भी बढ़ेगी, करंट बढ़ेगी तो Magnetic Field भी बढ़ेगा, करंट को डिक्रीज कर दिया तो Magnetic Field भी डिक्रीज हो जाएगा। दैट मींस कि ये कौन सा प्रोपोर्शनल है, क्या डायरेक्ट प्रोपोर्शनल है या इनडायरेक्ट है? तो ऑब्वियसली ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो जो Magnetic Field होता है, magnetic field it is directly proportional to the current I. ये जो Magnetic Field है वो किसके डायरेक्ट प्रोपोर्शनल में है, वो आई के, मतलब करंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल में है। दैट मीन्स कि देखो यहाँ पे हमने क्या लिखा, B is proportional to I. अब इतना लंबा चौड़ा लिखने से बेटर होता है हमारे लिए कि हम सिर्फ इतना सा लिख दे कि भाई बी जो है वो प्रोपोर्शनल है किसके, आई के। बी क्या हुआ, Magnetic Field, आई क्या हुआ, इलेक्ट्रिक करंट। ठीक है, इसमें सब समझ जाएंगे इसको देखते ही कि अच्छा ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, मतलब क्या हुआ, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब हुआ एक को बढ़ाया दूसरा बढ़ेगा, एक को घटाया तो दूसरा भी घट जाएगा। चलिए, the next thing is it is inversely proportional to the distance R from the wire conductor. ठीक है, वायर क्या है, कंडक्टर है, तो डेफिनेटली वायर हमारा क्या है, कंडक्टर ही तो है। इसी की वजह से तो वहां पे क्या हो रहा था, Magnetic Field जनरेट हो रहा था। अगर उसके अंदर से इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं हो पाती तो क्या वहां पर Magnetic Field जनरेट होता? बिल्कुल भी नहीं होता। अब नहीं होता तो वो क्या हो जाता, वो इंसुलेटर होता, बट हमारे तो हुआ था। दैट मीन्स कि वो वायर क्या है, वो कंडक्टर है। So it is inversely proportional to the distance R from the wire या कंडक्टर। अब क्या होगा कि जो Magnetic Field है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है टू द डिस्टेंस, किसकी डिस्टेंस, वायर की डिस्टेंस। तो जो वायर की डिस्टेंस है उससे, अ, ये जो Magnetic Field है ये थोड़ा सा क्या होता है, ये उसके इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। That means B is indirectly proportional to one upon R, one upon R indirectly proportional हो गया, किसके हुआ, डिस्टेंस के हुआ। इनडायरेक्ट प्रोपोर्शनल को हम डायरेक्ट नहीं लिख सकते। अगर हमने लिख दिया ना कि B is proportional to R, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा गलत। यहाँ पे हमेशा मैम जो है ना वो अंडा देगी आप लोगों को, अगर ये लिख के आ गया ना तो मैम देगी अंडा, तो ये हो गया हमारा गलत। इसको लिख के नहीं आना है, हमें क्या लिख के आना है कि भाई जो Magnetic Field होता है वो डिस्टेंस के इनडायरेक्ट प्रोपोर्शनल होता है। और इनडायरेक्ट को हमेशा कैसे डिनोट किया जाता है, इस तरह से इसको डिनोट किया जाता है। It is always right right right, ये हमेशा क्या होगा, राइट होगा। Magnetic Field था, प्रोपोर्शनल है किसके, वन अपॉन आर के, या हम क्या बोलेंगे ये इनडायरेक्ट प्रोपोर्शनल है किसके, आर के। क्या होती है, आर डिस्टेंस होती है। ठीक है, क्लियर है यहाँ तक। चलिए नेक्स्ट थिंग इज कंबाइनिंग। अगर मैंने इन दोनों को कंबाइन कर दिया, भाई हमारे पास में दो इक्वेशन है, ठीक है, हमारे पास जो फर्स्ट इक्वेशन है वो क्या है, वो जो फर्स्ट इक्वेशन है वो ये है कि B is proportional to, B is proportional to I.
चलो हम वापस पीछे चलते हैं, यहाँ नहीं देखेंगे हम इसको। हमारे पास हमें क्या देखना है, चलो यहाँ देख लो, B is proportional to I, ठीक है, ये हमको पता है। अब हमें भी क्या देखना था, एक और क्या था हमारे पास, B is indirectly proportional to one upon R, ये इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके है, डिस्टेंस के है। अब जब हम दोनों को कंबाइन करेंगे, भाई ये मेरी हो गई इक्वेशन नंबर वन, ये मेरी हो गई इक्वेशन नंबर टू, मैंने क्या किया, दोनों को कर दिया कंबाइन। कंबाइन करते ही क्या हो जाएगा, B is proportional to I upon R, ठीक है। मतलब कि Magnetic Field जो है आप इससे पता कर सकते हो Magnetic Field क्या हो जाएगा, इसका फॉर्मूला क्या होगा, B is proportional to I upon R. और आपको पता होगा Physics के अंदर जैसे ही हम प्रोपोर्शनल को हटाते हैं हमेशा वहां पर क्या आता है, एक कांस्टेंट आता है। क्या उस Magnetic Field उस कांस्टेंट पे डिपेंड करेगा? बिल्कुल भी नहीं करेगा। वो जस्ट किस पे डिपेंड कर रहा है, ओनली ओनली आपकी करंट पे और उसके डिस्टेंस पे, जो वायर की डिस्टेंस है उस पे डिपेंड कर रहा है और एक आपकी इलेक्ट्रिक करंट पे डिपेंड कर रहा है, उसके अलावा किसी पे डिपेंड नहीं करेगा। सो Magnetic Field जब आप किसी Straight Conductor पे देख रहे हो, स्ट्रेट किसी वायर या कंडक्टर के आसपास देख रहे हो, तो हमेशा ये फॉर्मूला याद रखना है कि Magnetic Field का फॉर्मूला क्या होगा, it is proportional to I upon R, ठीक है। चलिए I hope कि आपको यहाँ तक क्लियर होगा सब कुछ, और इसको याद करना भी बेटा बहुत ज्यादा इजी है, इतना कोई ज्यादा टफ टफ चीजें नहीं है। चलिए now unit of magnetic field में Magnetic Field की यूनिट क्या होती है, तो Magnetic Field की यूनिट होती है टेस्ला। Magnetic Field जिसको कि हम बी से डिनोट करते हैं, और इसका फॉर्मूला हमने क्या देखा, आई अपॉन आर देखा। अब इसकी यूनिट क्या होगी, तो इसकी यूनिट होगी टेस्ला। इसकी यूनिट क्या होगी, टेस्ला, जिसको क्या हम डिनोट करेंगे कैपिटल टी से। कैपिटल टी से हम इसको डिनोट करेंगे, टेस्ला इसकी यूनिट होती है। और ये किसके नाम पे है, तो एक साइंटिस्ट थे जिनको हमने, जिनका नाम था निकोला टेस्ला। एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था निकोला टेस्ला। उन निकोला टेस्ला जो साइंटिस्ट थे उनके ही नाम पर ये टेस्ला जो है Magnetic Field की यूनिट के नाम दिया गया है। क्यों दिया गया है, उन्होंने ही फाइंड आउट किया था, उन्होंने डिस्कवर किया था, उन्हीं के नाम पे दिया जाएगा। तो ये किसके नाम पे दिया गया है, निकोला टेस्ला के नाम पे दिया गया है। कौन थे, तो ये साइंटिस्ट थे, ठीक है। चलिए, तो Magnetic Field की यूनिट क्या होती है, टेस्ला होती है। हम कैपिटल टी से इसको डिनोट करते हैं, लेकिन अगर मैं इसको और छोटे फॉर्म में लेके आऊं, भाई किलोमीटर मीटर देखा है ना, एक हमारे पास होता है मिलीमीटर, फिर हमारे पास होता है सेंटीमीटर, फिर हमारे पास होता है मीटर, उसके बाद होता है किलोमीटर, उसके बाद और भी आगे होते हैं। तो ये सारी चीजें क्या, कुछ एक बड़ी यूनिट होगी, कुछ छोटी यूनिट होगी और कुछ बहुत ज्यादा छोटी यूनिट होगी। सो, जो स्मॉलर यूनिट होती है, जो इसकी स्मॉलर यूनिट है Magnetic Field की, जो स्मॉलर यूनिट है that is gauss. Magnetic field की जो स्मॉलर यूनिट है वो क्या है, वो है गॉस, जिसको कि हम कैपिटल जी से डिनोट करते हैं। और इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है one tesla is equals to ten to the power four. One tesla is equals to ten to the power four gauss.
ठीक है, आई होप कि आपको यहाँ तक क्लियर होगा और यहाँ तक समझ में आ गया होगा एक्चुअली कि भी मैंने क्या-क्या समझाया आपको। तो एक बार देख लेते हैं फिर से। Magnetic Field के बारे में हमने देखा था, Magnetic Field का जो ओरेस्टेड का एक्सपेरिमेंट था उसी को हम आगे लेके चल रहे थे। बस हम क्या करेंगे, जो कंडक्टर है उसका शेप चेंज करेंगे। तो फर्स्ट तो हमने वही लिया कि भाई Straight Conductor लिया। अब हमें देखना था Magnetic Field कैसे बनेगा। तो हमने क्या करा, उसके पास उसके, अ, वायर के अंदर क्या लगाया, बीच के अंदर एक कार्डबोर्ड लगाया, कार्डबोर्ड के अंदर से हमने वायर को पास करवाया। कार्डबोर्ड के अंदर से वायर पास करवाने के बाद जैसे ही वहां पे इलेक्ट्रिसिटी फ्लो हुई तो वहां पे क्या करा हमने, स्प्रिंकल किया। किसको स्प्रिंकल किया, आयरन के बुरादे को स्प्रिंकल किया। और वहां पर जो Magnetic Field लाइंस बनी वो कैसी थी, उनको ऑब्जर्व करने के बाद हमें पता चला कि अच्छा ये तो कंसेंट्रिक सर्कल्स बना रही है। अब कंसेंट्रिक सर्कल्स है मतलब उनका सेंटर क्या होगा, वो कंडक्टर वायर, जो कंडक्टिंग वायर था वही उसका क्या होगा, उसका सेंटर होगा ना। उसके बाद हमने क्या चेक किया, चेक किया उसकी डायरेक्शन। डायरेक्शन को कैसे पता किया, Maxwell's right hand thumb rule. Maxwell's right hand thumb rule मतलब ये रूल, अगर ये इसकी डायरेक्शन है करंट की तो ये डायरेक्शन किसकी हो जाएगी, ये डायरेक्शन होगी आपके Magnetic Field की। एंड अगर आपकी करंट यानी कि इलेक्ट्रिक करंट जो है वो अगर अपवर्ड डायरेक्शन में है, मतलब कि कौन सी डायरेक्शन होगी, ये Magnetic Field की डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज होगी। और अगर हम इसका अपोजिट कर दे, करंट की डायरेक्शन अगर नीचे की तरफ है, डाउनवर्ड्स में है अगर करंट की डायरेक्शन, तो क्या होगा, Magnetic Field की डायरेक्शन इस तरह से होगी जहां हमारे फिंगर्स कर्ल कर रही है, दैट मीन्स कि ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन है। मैग्नीट्यूड कैसे पता किया, तो भाई हमें ये पता है कि जो Magnetic Field होता है वो डिपेंड करता है उसकी इलेक्ट्रिक करंट पे और उससे जो वायर से उसकी जो डिस्टेंस है उस पर डिपेंड करता है। कैसे डिपेंड करता है, तो इलेक्ट्रिक करंट, इलेक्ट्रिक करंट जो है वो Magnetic Field के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल में है और Magnetic Field जो है वो, अ, उसकी डिस्टेंस के, वायर की डिस्टेंस के इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल में है। इसीलिए हमें फॉर्मूला क्या मिला था, B is proportional to I upon R, R is the distance, I is the electric current. इस Magnetic Field की यूनिट क्या होती है, दैट इज टेस्ला, मतलब कैपिटल टी हो गया। नाउ इसकी जो स्मॉलर यूनिट है वो स्मॉलर यूनिट क्या है, गॉस है, जिसको कि हम रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल जी से। Now 1 tesla is equals to क्या होता है, ten to the power four G. ठीक है, आई होप कि आपको यहाँ तक क्लियर है। सो हम नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम लेंगे एक नया टॉपिक, नया टॉपिक नहीं लेंगे, मतलब कि जो ऑर्स्टेड का एक्सपेरिमेंट था, जब हम शेप चेंज कर रहे थे हमने स्ट्रेट वाला ले लिया था, तो नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, उसका शेप फिर से चेंज कर देंगे और शेप चेंज करने के बाद फिर हम चेक करेंगे कि अच्छा इसके अंदर, अ, जो डायरेक्शन है वो कैसे हो रही है, कौन-कौन सी डायरेक्शन के अंदर आपको Magnetic Field बन रहा है, क्या वो भी कंसेंट्रिक सर्कल्स के अंदर बन रहा है या थोड़ा सा डिफरेंट हो रहा है, क्या उसका शेप चेंज हो रहा है, क्या उसका मैग्नीट्यूड या डायरेक्शन चेंज हो रही है। सो ये हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.